हरदोई की संडीला पुलिस ने इसोजी वा सर्विलान स्वाट टीम के साथ मिलकर चोरी किये गए ट्रेक्टर को बरामत किया है पुलिस ने अंतरजनपतिय तीन चोरों को गिरफतार भी किया है जबकि उनके तीन साथ ही भागने में सफल रहे पुलिस के मताबिक उनको भी जल्द ही गिरफतार किये जाने के लिए पुलिस टीम प्रियासरत है मामले का खुलासा करते हुए पुलिस अदिक्षक राजेश दिवेदी ने बताया कि आगामी विदानसबा चुनाओं के मद्दे नजर उनके निर्देश पर पुलिस वस्वाट टीम के साथ एसोजी सर्विलांस टीम वसंडीला कजबा चौकी पर भारी बालेंदर कुमार मिश्रा के दौरा मलाईया बॉडर पर चेकिंग के दौरान मुक्बिरत की सूचना पर तीन लोगों को गिरफतार किया गया एसपी के मताबिक उनके कबजे से संडीला कोतवाली चेतर में चोरी हुए एक अन्य चोरी का ट्रेक्टर बरामत किया गया है एसपी ने बताया कि गिरफतार किये गए तीनों अभी उतनों द्वारा पूस्टाज के दौरान बताया गया कि खरीब देड़ महापूरू तीनों ने अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर एक वैगनार कार से संडीला रेकी करने आये थे और एक ट्रेक्टर ट्रॉली अत्रॉली रोड पर खड़ा दिखाई पड़ा तो धक्का लगा कर ट्रेक्टर को स्टार्ट कर ट्रेक्टर और ट्रॉली को लिएकर चले गए इस परकार काफी समय पहले जन्पत शाह जहापूर से भी एक ट्रेक्टर चोरी की गई थी कागज ना होने के कारण ट्रेक्टर बिक नहीं पाया इधर जब नेतरपाल, रंधीर तथा सचिन सैनी ने दोनों ट्रेक्टरों का सौधा पक्का कर लिया तो आज वो लोग ट्रेक्टर लिकर शाह जहापूर जा रहे थे इसी दोरान पकड़ लिये गए पुलिस ने देवेंद्र कुमार सिंग उर्फ छोटू, निवासी बिलंदपूर, गद्धीपूर, वा मनोश सिंग उर्फ परधान, ग्राम पटाई कट हुआ, जनपत शाहपूर, वा महंद्र कुमार यादो, निवासी चिन्ना खेडा, बेनी गंज, जनपत दुन्नाओ को गि इसके दिस्टिकत विगत दो-तीन दिन से पत्रिक्ट क्रियास करने हितू, मेरे द्वारा जनपत के सभी बॉडरों पर बारी-बारी से जनपती, पुलिस, स्वार्ट, एसुजी, आधी टीमें लगाकर अवयद गत्युजियों के समन्द में अभियान चलाए गया था, इसी क करने और पूस्ताज करने पर गयात हुआ, कि इनके दोनों ट्रैक्टर चोरी के थे, जिसमें से एक इसी जनपत से विगत महा जनवरी में चोरी किया गया था, वो एक ट्रैक्टर डेढ़ वर्श कोर से चोरी किया गया था, ये जो तीन अभियुगत थे, इसमें से करें हैं अभियुगत, इनके क्रिमिल इस्ट्री और अन्य जो वारदाते इन्होंने की हैं, उसके बारे में परताल की जा रही है।